बहुत समय पहले की बात है, एक जंगल में एक बड़ा ही आलसी उल्लू नामक जानवर रहता था। उसका नाम भोला था, क्योंकि वह बहुत ही मूर्ख और आलसी था। वह दिन रात सोता रहता था और किसी काम में अपना वक्त नहीं बर्बाद करता था। जंगल के एक कछुए नामक कछुआ ने भोले उल्लू को देखकर दुखी हो गया। वह समझता था कि भोला उल्लू को कुछ सीखना चाहिए और उसकी आलसी आदतों को बदलना चाहिए। एक दिन कछुआ ने भोले उल्लू से बात की और कहा, भोले उल्लू, तुम्हें अपनी आलसी आदतों को बदलना चाहिए। आलस्य तुम्हें कुछ भी नहीं सिखाएगा और तुम जीवन के बहुत सारे मौके गवा दोगे। भोला उल्लू ने कहा, मुझे आलस्य की परवाह नहीं है, मैं जैसा हूँ वैसे ही ठीक हूँ। कछुआ ने फिर से कोशिश की और उसने भोले उल्लू को एक महत्वपूर्ण सीख दिया। वह बताया कि कभी-कभी हमें मेहनत करनी चाहिए और आलस्य को दूर भगाना चाहिए। भोले उल्लू ने कछुआ की बातों को सुना और धीरे-धीरे अपनी आलसी आदतों को बदल दिया। वह अब ज्यादा मेहनती बन गया और अपने जीवन को बेहतर बनाने के लिए काम करता था। कछुआ और भोले उल्लू की दोस्ती और मजबूत हुई और वे साथ-साथ कई बड़े मुश्किलों का सामना करने में सफल रहे। उनकी यह कहानी हमें यह सिखाती है कि आलसी आदतों को बदलने का इरादा करने से हम अपने जीवन को सुखमय और सफल बना सकते हैं।